हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो माई चैनल तो फ्रेंड्स आज मैं करने जा रही हूं आपके सामने अपने मिक्सर ग्राइंडर का अन्बॉक्सिंग जो कि यह फिलिप्स की है और यह मुझे मिली है एकिस सो पचास की आप लोगों को तो मैंने कई व्लॉग में बताया कि मेर मिक्सी खराब हो गई थी उसको मैंने दो बार बनवाया लेकिन वह फिर खराब हो गई और उसका मिक्स छोटा जो चट्मी वाला जा रहे वह भी टूटा हुआ था तो फिर मैंने नहीं मिक्सी लेगी और यह मैंने जो मेरे घर के पास बूतनात मार्केट है जहां का मैं आप को कई बार देखा जो पुलmed anci gonna कमार के सोहीं लई है तो इसको घार कर दिया था तो मैंने सुच है कि आप लोगों के साथ ही मैं इसको खोलती हूं आप लोगों के सामने के चाहिंग मैं तो मैं यह इसकी पैकजिंग को ण्योंदीन है कि सर Wade UK के पैकेजिंग में आया है इसको खोल लेते हैं और ये इस तरीके से पूरा पैख है उपर इसमें सारी जितने भी उसके जार हैं उसकी लिए ड्रखी वी थी तीन जार है तीनों की और फिर ये अंदर मिक्टर और तीनों जार रखे हुए हैं तो उसको निकाल लेते हैं यह हैं और यह पांसो हार्स पावर की मोटर है इसमें तो इसमें वितलब मसाले भी सारे पिस जाएंगे यह इसके सारे जार इस तरीके से वालेसिंग में रैप है उसने मुझे वहां पे सारे जार चेक करके दिखाये थे मैंने सारे चला के देख लिए थे वहां पे यह वाइट कलर की है मैंने उसे पुछा था किसी और कलर में हो तो कि वाइट जल्दी गंदा होता है कुछ भी कर जाता है और यह इसका लो मीडियम हाई इस तरीके से करके इसका सुच है यह आप हो जाएगा सीजा करने पर इस टाइड ही इसको करना है इसके लिखा हुआ है सब तो कुछ भी उसमें दिक्कत नहीं होती है और यह इसका बड़ा जार है शेक वगएरा बनाने के लिए या फिर ज्यादा लैसन ट्याज टमाटर ज्यादा की हो तब वो पीसने के लि इसके लिड है दो के प्लास्टिक के दे रखते हैं और एक फाइवर का है कांच की तरीके से लगता है यह इसका है और यह उससे छोटा वाला जार है अधिकर तो यही यूज में आता है वीच वाला ही यह इसका है लिड लेकिन मुझे लग रहा था कि बहुत ज्यादा टाइट है यह उस वाले का तो नहीं है बड़े वाले का लेकिन फिर मैं कंफ्यूज की मैंने लगा के देखा तो यह इसी का था काफी टाइट है मतलब कु यह इसका है और यह सबसे छोटा चट्नी वाला है इसका भी प्लास्टिक लिड दे रखी है स्टील भी कापी अच्छी है सबके कटर भी मैंने पुरंत रात में ही चट्नी भी पीसी थी तो अच्छी चल रही है मतली है यह इसके तीनों जार यह इसके तीनों जार और यह मिक्सी आई वोप आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा अगर अच्छा लगा तो प्लीज मेरे चानल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें थैंक